हाल फिलहाल जो है अभी Indian Govt के द्वारा चाइनीज़ बैम्बू स्टिक पर एक तगड़ा एक्शन जो है लिया हुआ है और इसका कारण क्या है उसके बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। क्या इससे हमारे बैम्बू स्टिक के ऊपर कोई फ़र्क पड़ा होगा या फिर आगे क्या हो सकता है, इसके बारे में जो है हम बात करेंगे। उससे पहले अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूँ। तो बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि Indian Govt ने चाइनीज़ बैम्बू स्टिक के ऊपर एक तगड़ा एक्शन जो है लिया हुआ है और उसका कारण क्या है उसके बारे में सबसे पहले जानते हैं। अभी फ़िलहाल 2021 मतलब अभी जो साल गुजरा उसमें नवंबर दिसंबर के महीने में एक न्यूज़ आया था और वो न्यूज़ था हमारा उद्योग श्रम मंत्रालय की तरफ से। आप जानते होंगे कि जैसा कि अभी कुछ दिनों में हाल फिलहाल 2-3 महीनों में काफ़ी जो है रेट बढ़ी हुई है बैम्बू स्टिक की। जो बैम्बू स्टिक 10 से 15 रुपए केजी के आसपास मिल जाता था, 20 रुपए तक भी मिल जाता था, वो अभी one thirty rupees, one forty rupees KG चली गई है। मतलब 130 से 140 रुपये केजी, कभी कभी कहीं कहीं तो 150 रुपये किलो भी बिक रहा है। तो इसका रीज़न मैं बताता हूँ कि जब गवर्नमेंट ने इसके ऊपर चाइनीज़ बैम्बू स्टिक के ऊपर कुछ टैक्सेस एक्स्ट्रा और लगा दिए और वो टैक्स है इंपोर्ट ड्यूटी और ऐसे कुछ कुछ और सर्विस टैक्स जो है उनके ऊपर डाले गए हैं, जिसकी वजह से इसकी प्राइस जो है काफ़ी बढ़ गई है। और न्यूज़ ऐसा भी है कि ये 4-5 साल के अंदर ये बिल्कुल पूरी तरीके से बैन कर दिया जाएगा चाइनीज़ बैम्बू स्टिक। वैसे भी आप जानते ही होंगे कि कुछ कुछ जो केमिकल्स कंपाउंड्स होते हैं और जो हमारी रॉ स्टिक होती है, रॉ अगरबत्ती, वो भी काफ़ी चाइना और वियतनाम से इंपोर्ट होती थी, जो कि अभी फ़िलहाल 2 सालों से अभी बिल्कुल बैन हो गई है। जो कि एक हमारे भारत में रहने वाले लोगों के लिए जो बिज़नेस से जुड़े हुए हैं उनको उनके लिए एक फ़ायदे वाली चीज़ है, क्योंकि वहाँ से इतने सारे मटेरियल्स इंपोर्ट हो जाते थे कि यहाँ मैन्युफैक्चरिंग का प्रोसेस ही नहीं हो पाता था, क्योंकि यहाँ जो मटेरियल्स जो यूज़ होते थे वो काफ़ी कॉस्टली बनते थे और वहाँ से जो है सस्ते में वहाँ से माल जो है आ जाते थे, जिसकी वजह से काफ़ी जो है दिक्कत होती थी और एक मार्केट की मोनोपोली उनके ऊपर बन गई थी चाइनीज़ और वियतनाम। तो फिलहाल अगर ये बैम्बू अभी जैसा कुछ टाइम आपने सुना भी होगा कि सेकंड लेयर जो स्टिक होती थी, अभी फ़िलहाल ये पीछे देख रहे होंगे ये फर्स्ट लेयर स्टिक होती है जो फिनिशिंग होती है थोड़ी सी, और एक सेकंड लेयर स्टिक आती है जो कि पूरी तरीके से बैन कर दी गई है। मतलब आपको मार्केट में देखने को नहीं मिलेगी सेकंड लेयर स्टिक, और मिल रही होगी तो वो भी कहीं-कहीं जो पुराने स्टॉकेस रखे होंगे उनको बस ये मिल पा रही है।
तो मेरे ख्याल से ये अच्छा होगा या बुरा होगा उसके बारे में तो उतना एनालिसिस नहीं है मेरे को कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन इतना है अगर बैम्बू स्टिक्स बैन हो जाती हैं तो एक छोटे मैन्युफैक्चरर के लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके साथ साथ एक अच्छी बात भी है जो कि आपको मैं बताना चाहता हूँ, क्योंकि एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है हमारे भारत में, अगर वहाँ से अगर चाइनीज़ बैम्बू बैन हो जाती है तो यहाँ आ, काम करने वाले जो कि प्लानिंग कर रहे हैं अगरबत्ती बिज़नेस को लेकर, वो उनका एक अच्छा बिजनेस करने का सिस्टम बन सकता है अगर बैम्बू के ऊपर वो काम करना चाहे तो। क्योंकि यहाँ ऑलमोस्ट देखा जाए तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट काफ़ी कम है बैम्बू स्टिक के ऊपर, और वो भी है तो आसाम, मणिपुर और कुछ कुछ जगहों में बस इनका रेगुलर जो है वर्क चल रहा है, बाकी और किसी स्टेट्स में आपको देखने को नहीं मिला मिलेगा कि बैम्बू स्टिक की मैन्युफैक्चरिंग होती है। मिलेगा तो आपको आसाम, मणिपुर, त्रिपुरा, यही दो तीन राज्यों के अंदर ही मिलेगी। तो अगर आप बिज़नेस के अंदर काम करना चाहते हो तो एक अच्छी आपको चीज़ें बता रहा हूँ जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद होगी, वो है बैम्बू। बैम्बू की मैन्युफैक्चरिंग आप कर सकते हो। अब इसके बारे में मेरे को कुछ ज़्यादा डिटेल पता नहीं है, क्योंकि इसके लिए जो बांस उगाई जाती है वो असम, त्रिपुरा, मणिपुर, यही कुछ तीन चार जगहों में ही बस मिल पाती है, और आपको और किसी स्टेट, किसी भी राज्य और कहीं भी आपको उस क्वालिटी की बांस मिलना मुश्किल है। तो आप उस जगह से हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, और मिलते हैं अगले कुछ नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।